पिए बैच्चों इस पर्ट में हम लोग देखने बाले हैं सीफ जीफ मुच्चिन नुबर 12 को यह कोशन फोरा सा लॉंग है लिखा गया उभा इसमें फोरा सा बढ़ लग रहा है देखने में लेकिन इस yes कुछ है नहीं हम लोग ध्यान से समझेंगा आम नाम से समझ में आयेगा तो चलिए पहले question को समझते हैं फिर इसके solution को हम लोग देखते हैं दिया गया इसमें दो कक्षाओं A तथा B में कुछ विद्यार्थी बैठे हैं मतलब दो क्लास्रूम है दो कक्षा है ए है और क्या है बी है इसमें कुछ विद्यार्थी बैठे है एक बार इसको देख लेते हैं कक्षा B में भेज दिया जाते है तो दोनों में विद्यार्थियों की संख्या समान हो जाती है ठीक है मतलब 5 विद्यार्थी A से B में भेज दिया जाता है तो दोनों में क्या हो जा रहा है इक्वल हो जा रहा है मतलब विद्यार्थियों की सं कक्षा B में बचे विद्यार्थियों की संख्या की दूगुनी हो जाती हैं। लिखते हैं माना की कक्षा A में कुल बचे विद्यार्थियों की संख्या बराबर X तथा कक्षा B में कुल बचे विद्यार्थियों की संख्या बराबर ले लेते हैं। यहां लिखेंगे तब प्रशनानुसार थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अब हम लोग करेंगे कि आप प्रशन के अनुसार हम लोग चलेंगे। हाना इसमें क्या दे रहा है दो कक्षा A तथा B में कुछ विद्यार्थि बैठे हैं। अब चलिए यहां पे थोड़ा सी समझीए इस बात को, यहां लेते हैं कक्षा, कक्षा A अभी बराबर नहीं देते हैं क्योंकि अभी बराबर की कोई बात नहीं है। बैठे है कि यह तथा B में अभी लिखेंगे तो चलेगा यहां देखिए कक्षा ये ले लिए कक्षा बी ले लिए अब हम A में माने है कुल भी द्यार्थी कितना X और B में हम लोग जो माने है वो माने है यहाँ पे हम लोग Y माने है हना तो इसमें करेंगे क्या हम लोग थोड़ा सा ध्यान देना है कि यहाँ A है यहाँ B है अभी यह एक दुश्रे के बराबर नहीं है क्योंकि इसकी संख्या अलग है इसकी संख्या क्या है अलग है प्रस्ट में क्या दे रहा है यरी कक्षा A से 5 विद्यार्थी कक्षा B में भेज दिये जाते हैं अब देखिए कक्षा A है यहाँ पे अब इस में क्या कर रहा है कि यदि यह से पांच विद्यार्थी कच्छा B में भेंज दिये जाए तो दोनों में विद्यार्थियों की संख्या समान हो जाती है अब हम लोग करेंगे इसको एक दूसरे के बराबर फिर से समझे क्या दे रहा है अब हम इसको क्या करेंगे इसको हम लोग हटा लेंगे कोई दिकट नहीं है यह यह हो गया इधर क्या हो गया बी हो गया समझाने के लिए लिखे थे प्रसनि कहीं साफ से चल रहा है कह रहा है कच्छा ए में ए से पांच भी दार थी कच्छा ए में एक से पांच भेजेंगे तो घटेगा बी में जाता है तो बढ़ेगा पंच तो यह दूसरे के बदाबर हो जाता है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, दूसरे के बदाबर कर लेंगे, यहाँ सिं एक्विशन फर्स्ट निकालेंगे, एक्स हो गया, फीर से प्रसनानुसाच, ठीक है, अब क्या है अब हम लिख लेंगे फिर से प्रस्ण अनुसार दिया गया है कि फिर से क्या दे रहा है बी से पांच विद्यार्थी कक्षा ए में चल जाए तो हाना दिया गया है कि कक्षा कक्षा बी से पांच विद्यार्थी कक्षा ए में भेज दिया जाए तो अब देखिएगा ए में कक्षा बी से पांच विद्यार्थी कक्षा ए में भेज दिया जाए तो कक्षा ए में विद्यार्थी की संख्या कक्षा बी में बचे विद्यार्थी की संख्या की दुगनी हो जाती है तो दिया गया है कि कक्षा A कक्षा B से पांच विद्यार्थी कक्षा A में भेज दिये जाए तो कक्षा A में विद्धार्थियों की संख्या कक्षा B में बचे विद्यार्थियों की दुगुन्नी हो जाती है तो इतना लंबा चोरा लिखने की कोई जरूरी नहीं है सीधे लिख देंगे हम लोग फिर से प्रस्ना उसार और जैसे जैसे कोश्चन कहरे रहा है उस तरह से हम लोग क्या करेंगे बैठा देंगे इसमें हान तो इसमें आप लिख लिए कि दिया गया है कि कक्षा B से 5 विद्यार्थि कक्षा A में भेज दिये जाए तो कक्षा A में विद्यार्थियों की संख्या कक्षा B में बचे विद्यार्थियों की संख्या की क्या हो जाती है दुगुन्ना तो A हम लोग इधर लिख रहे हैं य बचा कितना y-5 के दुगुन्नी हो जाती है तो इसमें हम लोग करेंगे क्या दो से गुना कर देंगे फिर से एक बार समझेए दे रहा है प्रस्ण में 20 से 5 विद्यार्थी a में चलाता है तो देखिए 5 आएगा तो घटेगा और a में आएगा तो बढ़ेगा तो अब इस इस्तिती में a की विद्यार्थियों की संक्या दुगुनी हो जाती है तो दो से अम लोग करेंगे क्या इसमें गुना कर लेंगे य 2y 1-10, बराबर भास्या, 25, 15, 15 हो गया, अब हम लोग करेंगे यह हो गया हमारा equation number 2, अब हमारे पास सम्हिकरन यहाँ पर आ चुका है, समीकरण 1 समीकरण 2 यहां से कख्षा आए और बीके भी दार्थियों की संख्या कुल संख्या हम लोग ज्यात कर सकते हैं तो यहां लिखेंगे अब अब समीकरण 1st minus 2nd करने पर समीकरण 1st हमारा x minus y बराबर 10 है और second equation जो आया x minus 2 y बराबर minus में 15 है घटाने पर तो यह minus यह plus यह हो जाएगा plus यह cancel हुआ और यहां minus में एक y plus में दूआए तो यहां बच गया y और बराबर 15 और 10 यह हो गया 25 अब थोड़ा सा हम लोगों को ध्यान देना है यहां पर लिखेंगे अब y का मान समीकरण 1st में देने पर समीकरण 1st है x minus y बराबर 10 अब देखिए x के x हम माने जगा पर रख देंगे 25 बराबर हो जाएगा 10 यानि कि x बराबर हो गया 10 पलस 25 मतलब या कि x का मान हमारा कितना गया 25 अब देखिए तो y का मान 25 आया x का मान कितना आया 35 आया तो हम लोग अराम से यहां पर लिख लेंगे अथा यहां देखिए अथा कप्छा a में कूल बिद्यार्थियों की संख्या बराबर हम लोग x लिये थे तो x का मान जो हमारा आया हो वो है 35 तो यह हो गया 35 तथा कप्छा b में कूल बिद्यार्थियों की संख्या बराबर क्या लिये थे y? y के जगा पर कितना आया है? 25 यहीं हो गया हमारा क्या हो गया? आप चलिए ध्यान देते हैं थोड़ा सा उमीद है आप लोग को समझ में आया होगा by the way यह question तो objective में इस type का पूछेगा नहीं by the way यदि पूछ रिया तो इतना time और इतना प्यज बरबाद करने कि कोई ज़रूरी नहीं हम लोग आप संदेख करके इसका सही answer हम लोग क्या करेंगे चूल लेंगे तो answer में कहीं न कहीं यह रहेगा क्या रहेगा A और B की बात है तो यहां पर देखिए थोड़ा सा ध्यान दीजिए यह रहेगा 35, 25 इस type से रहेगा किसी में रहेगा 45 और 35 यह रहेगा यह माल लिजिए A में हो गया, E B में हो गया, C में ले लेते हैं 15, 25 और D में ले लेते हैं हम लोग माल लिजिए यहां 25 और यहां ले लेते हैं 35 ठीक है आप देखिए तो हम लोग option से कैसे इसका chain कर सकते हैं ठीक है तो हमारा answer अभी हमको पता चल गया कि 35 और 25 है तो चलिए नीचे से हम लोग चेक करते हैं कह रहा है, यह A का हो गया, E B का, सब में पहले A है उसके बाद B है, हाना तो कह रहा, कच्छा A में A से 5 भी द्याथी B में जाएगा तो एक दूसरे के क्या हो जाएगा, वो बराबर हो जाएगा देखे तो, इसमें से 5 जाएगा तो यह 30 हो जाएगा, लेकिन यह 10 बचेगा, मतलब बराबर नहीं हो रहा है, यह गलत है इसमें से 5 इसमें जाए गया गाए यह लागू कर गया कि हा भाई यह कर रहा है को अठिग से दूसरे के बराबर हो जाए गाए इसमें से 5 भेजिये इसमें 25-45 यहां पर जाएगा 40 यह बराबर हो लेकिन देखेंगे कि दूसरा transmission लागू कर रहा है कि नहीं तो दूसरा condition कर रहा है कि B में से जब A में 5 आ जाता है तो B के दूगू नहीं होनाती है तो A में से 5 जब इसमें भेज हैं तो यह हो जाएगा 50 लगी अजा बघे गाए10 तर economies यह ही less pack technology God जाएगाई 20 बचेगा तो देखिए तब यह बैस बचेगा आई 40 मतलब यह बहुत भी हो रहा है और इस इसमें से जा रहा है तो बराबर भी हो रहा है मतलब यह करने सब लागू कर रहा है तो हमारा आंशन हो जागा यहीं चलिए उमीड है आप लोग समझ में आँ होगा अब इसके बाद वाले पार्ट में हम लोग देखेंगे इसके बाद वाले प्रेशन का हाल